हम लोग बैठने वाले लोग नहीं हैं, लड़ेंगे और लड़कर जीतेंगे, किसी की दया और कृपा पर नहीं, हम लड़कर लड़कर लेंगे, पीछे नहीं हटेंगे। चाहे उसका कोई भी, चाहे उसका कोई परिणाम सामने आएगा, चाहे लाठी चलेगी, चाहे गोली चलेगी, हम लोग छाती खोलकर सामने खड़े रहेंगे, पीठ नहीं दिखेगा। ये मैं कहना चाहता हूं, जो प्रदेश की सरकार और देश की सरकार जो बैठी है, जो बैठी है यहां पर, जो ये दमनकारी सरकार उत्तर प्रदेश और केंद्र की सरकार योगी और मोदी की सरकार है, जो बोलने वाले लोग हैं, जो संघर्ष करने वाले लोग हैं, उनको ईडी, सीबीआई और बुलडोजर से डरवाया जाता है। वो बुलडोजर का मुंह घुमा देंगे हम लोग, उस बुलडोजर के आगे खड़े हो जाएंगे, अत्याचार अन्याय नहीं होने देंगे, यह आपको हम विश्वास दिलाते हैं। और आज जो इनके खिलाफ बोलता है, जो इनके खिलाफ मोर्चा लेता है, उस पत्रकार की भी बंद, बोलती बंद कराने का प्रयास करते हैं, उस संस्था के ऊपर बुलडोजर चलवाने का काम करते हैं, उसको, उसको ईडी सीबीआई से उसके घर छापा डलवाते हैं। पर हमारे कहीं नेता डरने वाले कार्यकर्ता नहीं हैं, सब लोग डर मजबूती के साथ खड़े हैं। लोगों के स्नेह, प्यार, आशीर्वाद, वो हम सब लोगों को की ताकत है, वही हमारी सबसे बड़ी, सबसे बड़ा बल है। हमारे यूथ कांग्रेस के साथी, हमारे एनएसयूआई के साथी, महिला कांग्रेस, हमारे सभी फ्रंटल जितने संगठन हैं, हमारे सेवा दल के साथी जो दिन रात अपनी सेवा देते रहते हैं, सभी संगठन, हम सब लोग मिलकर इस मजबूती के साथ उत्तर प्रदेश के अंदर ये संदेश देंगे कि हम सब लोग परिवर्तन करेंगे 2024 में। और वो आगाज, वो आगाज आज यहां से हो गया। आज 24 तारीख है, 24 से 24 की तैयारी, 24 से 2024 की तैयारी। इसलिए 24 तारीख का चुनाव किया गया कि चुनाव 24 को हम लोग आएंगे और उस दिन आके पदभार ग्रहण करेंगे और 24 का संदेश यहां से देंगे। क्योंकि हम सब लोग, आप सब हमारी ताकत हो, आप सब हमारी पूंजी हो। हमारे साथियों ने कहा कि कार्यकर्ता, हमारे प्रमोद तिवारी जी ने कहा कि कार्यकर्ता और नेताओं के बीच की दूरी अगर समाप्त हो गई तो कांग्रेस पार्टी को आगे जाने से कोई नहीं रोक सकता। मैं विश्वास दिलाना चाहता हूं अपने केंद्रीय नेतृत्व को, यहां बैठे नेतृत्व को, कि कार्यकर्ताओं के लिए अगर जान की बाजी भी लड़नी नहीं पड़ेगी तो अजय राय पीछे न रहा है न रहेगा, ये आपको हम विश्वास दिलाते हैं। पूरे देश, पूरे प्रदेश के अंदर चंदौली से लेके गाजियाबाद तक और बुंदेलखंड से लेके पूरे नेपाल बॉर्डर बहराइच तक हर जगह कांग्रेस पार्टी के, के कार्यकर्ता के साथ हम लोग खड़े रहेंगे। और ये ताकत, ये बल आप सब लोग हमें देते हो, आप सब हमें ताकत देते हो।